नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel army Bharti Guru। आज के इस वीडियो में हम आने वाले समय में आर्मी का जो रिटर्न एग्जाम होने वाला है उसी की तैयारी करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो को। इस क्वेश्चन पेपर में से मैथ के क्वेश्चन छोड़ के हम बाकी सभी क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर सोलह से हम शुरुआत करने वाले हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह, क्रिकेट खेल। जिस प्रकार क्रिकेट का संबंध खेल से है उसी प्रकार नीचे दिए गए जो चार विकल्प है उन चार विकल्प विकल्पों में से किसका संबंध खेल और क्रिकेट जैसा है, ये सोलह नंबर का क्वेश्चन है और इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर थर्ड, हिंदी भाषा। जिस प्रकार क्रिकेट का संबंध खेल से है उसी प्रकार का संबंध हिंदी भाषा से है। हिंदी इस शब्द का संबंध भाषा इस शब्द से है। अगला क्वेश्चन, निम्न शब्दों को ऊपर से नीचे रखने पर तीसरा कौन सा होगा? ये अगला क्वेश्चन है और इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर फोर। यहाँ पे आप देख सकते हैं होठ, ये जो शब्द है निम्न शब्दों को ऊपर से नीचे रखने पर तीसरा कौन सा होगा, तो होठ जो ये शब्द है ये होगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कमर, आँख, चोटी और होठ, ये जो चार शब्द है इन शब्दों की रचना ऊपर से नीचे करने पर कौन सा शब्द तीसरा आएगा? ऊपर से नीचे करने पर होठ ये जो शब्द है वो तीसरे नंबर पर आएगा। अगला क्वेश्चन, फॉर्मिक अम्ल किसके द्वारा उत्पन्न होता है? और 21 नंबर का क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर थर्ड, लाल चींटी। फॉर्मिक अम्ल लाल चींटी द्वारा उत्पन्न होता है। अगला क्वेश्चन, जब दूध खट्टा हो जाता है तो उसमें डैश डैश का उत्पादन होता है। जो रिक्त स्थान है वो हमें भरना है। जब दूध खट्टा हो जाता है तो उसमें क्या निर्माण होता है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बाईस। इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number two, lactic acid. जब दूध खट्टा हो जाता है तो उसमें लैक्टिक एसिड उत्पन्न हो जाता है। अगला क्वेश्चन तेईस नंबर का अगला क्वेश्चन, खट्टे फलों में होता है। खट्टे फलों में क्या होता है ये हमें बताना है क्वेश्चन नंबर तेईस। और इसका सही जवाब है क्वेश्चन नंबर तेईस का ऑप्शन नंबर फोर, साइट्रिक अम्ल। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फोर। अगला क्वेश्चन, भोपाल गैस या तो क्वेश्चन नंबर चौबीस, भोपाल गैस त्रासदी के लिए उत्तरदायी प्रमुख प्रदूषक कौन सा था? और ये जो प्रश्न है उसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर वन। यहाँ पे आप देख सकते हैं और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर वन। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? और इस सवाल का सही जवाब है option number third, James Chadwick ने यहाँ पे न्यूट्रॉन की खोज की थी। अगला क्वेश्चन, पराग उत्पन्न होता है किस चीज़ से पराग उत्पन्न होता है? पराग उत्पन्न होता है तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर टू, पराग कोश में पराग उत्पन्न होता है। तो जो छब्बीस नंबर का क्वेश्चन है वो यह है कि पराग कहाँ पे उत्पन्न होता है? तो पराग कोश में पराग उत्पन्न होता है। अगला क्वेश्चन सत्ताईस नंबर का, परमाणु अभाज्य है, यह निम्नलिखित में से किसने प्रस्तावित किया था? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर फोर। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने इलेक्ट्रॉन का आविष्कार किया था? क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का सही जवाब है, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है उसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर वन। अगला क्वेश्चन यहाँ पे तीस नंबर का क्वेश्चन नंबर तीस, सिग्मॉइड कॉलन किसका भाग है? और ये जो क्वेश्चन नंबर तीस है उसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर टू। अगला क्वेश्चन, मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचक एंजाइम है? तो जो इकतीस नंबर का क्वेश्चन है, मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचक एंजाइम है? और इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर फोर्थ। अगला क्वेश्चन, यह रंग यह नर लिंग हार्मोन है, यह नर लिंग हार्मोन है, यह अगला क्वेश्चन है और इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर वन। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किन कोशिकाओं में इंसुलिन का सीसा होता है? और इस प्रश्न का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर थर्ड। अगला क्वेश्चन, वायुमंडल दाब नापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? वायुमंडल दाब को नापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर टू, बैरोमीटर का उपयोग वायुमंडल दाब नापने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? और इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर थर्ड, सच्चिदानंद सिन्हा ये जो थे वो संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन, भारतीय मुद्रा बाजार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? भारतीय मुद्रा बाजार को अन्य किस नाम से जा, जाना जाता है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर टू, साख बाजार। भारतीय मुद्रा बाजार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर टू, साख बाजार नाम से भारतीय मुद्रा बाजार को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग क्या है? कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग क्या है? और इस प्रश्न का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर वन, सीपीयू। ये जो भाग है सीपीयू, ये जो भाग है कंप्यूटर का वो सबसे अधिक महत्वपूर्ण भाग है। अगला क्वेश्चन, चिपको आंदोलन मूल रूप मूल रूप किसके विरुद्ध था? जो चिपको आंदोलन किया गया था वो किस चीज के विरोध में था? यह अगला क्वेश्चन है और इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर फोर। यहाँ पे वन कटाई यानी वृक्ष कटाई के विरुद्ध ये जो चिपको आंदोलन हुआ हुआ था वो था। अगला क्वेश्चन, वर्गीकरण की आधारीय इकाई डैश डैश है। वर्गीकरण की आधारीय इकाई क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर थर्ड। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, त्रिपिटक ग्रंथ धर्म ग्रंथ है। त्रिपिटक धर्म ग्रंथ डैश डैश है और इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर टू, बौद्धों का। ये जो ग्रंथ है त्रिपिटक वो बौद्ध का धर्म ग्रंथ है। अगला क्वेश्चन, शाहजहां ने मुगल साम्राज्य की राजधानी आगरा को आगरा के स्थान पर कहाँ स्थानांतरित की? शाहजहां ने मुगल साम्राज्य की राजधानी आगरा के स्थान पर कहाँ स्थानांतरित की? और ये जो क्वेश्चन है उसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर वन। अगला क्वेश्चन, जनगण मन पहली बार किस अवसर पर गाया गया था? जनगण मन ये जो हमारा राष्ट्रगीत है वो पहली बार किस अवसर पर गाया गया था? ये अगला क्वेश्चन है और इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर फोर्थ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था उसमें जनगण मन पहली बार गाया गया था। 1911 में जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन हुआ था उसमें जनगण मन हमारा जो राष्ट्रगीत है वो प्रथम पहली बार गाया गया था। अगला question, Shri B R Ambedkar व महात्मा जी के बीच एक समझौता हुआ था जो कहलाता है, जो अंबेडकर और महात्मा गांधी इन दोनों के बीच जो समझौता हुआ था समझौता हुआ था उसे किस नाम से जाना जाता है या फिर वो उन दोनों के बीच में जो समझौता हुआ था उसे क्या कहते हैं, ये अगला क्वेश्चन है और उसे कहा जाता है, यहाँ पर हम कह सकते हैं पूना समझौता। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही जवाब है। पूना यहाँ पे जो समझौता हुआ था वो अंबेडकर और गांधी जी के बीच में हुआ था। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर, ये जो क्वेश्चन है उसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर टू। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद छू अछूता उलझनों में संबंधित है? तो यहाँ पे जो अनुच्छेद सत्रह है, तो यहाँ पे देख सकते हैं भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अनुच्छेद छू अछूतता अछूता उलझनों में संबंधित है और इसका सही जवाब है अनुच्छेद सत्रह। ये जो है वो छू अछूता के लिए बनाया गया अनुच्छेद है। इसका अगला क्वेश्चन, तो सॉरी, जो ये क्वेश्चन है भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद छू अछूता उन्मूलन से संबंधित है और ये क्वेश्चन जो है इसका सही जवाब है अनुच्छेद सत्रह नंबर का। अनुच्छेद जो सत्रह है वो भारतीय संविधान का छू अछूता के लिए जो उन्मूलन है उससे संबंधित ये अनुच्छेद है। अगला जो क्वेश्चन है, किस राज्य का किस राज्य का लोकसभा एवं राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सर्वाधिक है? और ये जो क्वेश्चन नंबर है इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर फोर्थ, उत्तर प्रदेश। यहाँ का सर्वाधिक लोकसभा और राज्यसभा में प्रतिनिधित्व है। अगला क्वेश्चन, भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा भारतीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? और इस प्रश्न का जो सही जवाब है वो है option number third. Option number third ये इसका सही जवाब है, लद्दाख, जम्मू कश्मीर। ये जो है भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र है लद्दाख। अगला क्वेश्चन, वीर भूमि का संबंध किससे है? वीर भूमि का संबंध किससे है? और ये जो प्रश्न है इसका सही जवाब है option number one, Sonia Gandhi. Sonia Gandhi इसका संबंध वीरभूमि से है।
तो सॉरी, ये जो क्वेश्चन है इसका सही जवाब है राजीव राजीव गांधी। मैंने सोनिया गांधी ये आपको रॉन्ग आंसर बताया। इसका जो सही जवाब है वो वीर भूमि, ये जो है वो राजीव गांधी के स्मरणार्थ में बनाया गया है, इसीलिए राजीव गांधी से संबंधित ये है वीर भूमि। अगला जो क्वेश्चन है इस प्र, इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? और ये जो प्रश्न है उसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर वन, कमल। ये जो फूल है भारत का राष्ट्रीय फूल है।